हलो काईज वल्कम बैक तो ने दे वीडियो ओफ माइनक्राफ्ट तो आज हम बनाने वाले हैं डोर बेल जब कोई दोस्त या गेस्ट घर के अंतर एंटर करेगा तब हमारा डोर बेल बचना शुरू हो जाएगा जब तक हम अंदर जाकर हमारा डोर बेल को ओफ नहीं करते तब तक वह बचते ही रहेगा तो आज की इस वीडियो में डोर बेल कैसे बनाते हैं स्टेप बेस्टेप दिखाने वाला हूं तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइस हम हमारे डोर बेल घर के अंदर बनाने वाले हैं और कुछ काम अंदर है और कुछ आप डोर बेल काम नहीं करेगा इसलिए आपको सिर्फ आईरेंड दोर ही डालना चाहिए ठीक है नेक्स्ट हम यहाँ पर प्रेशर प्लेट डालेंगे और फिर प्रेशर प्लेट के आगे डिक कर लेंगे जैसे मैंने दिख किया है वैसे ही आपको डिक टो यानि सेम डिक करना चाहिए यहाँ पर यहाँ पर मैं दो दो ब्लॉक्स तो रहा हूं आप देख सकते हैं सेम वैसे ही कर लिटेएगा ठीक है नेक्स्ट यहाँ पर एक ब्लॉक्स तोर कर मैं यहाँ पर स्टिक की पिस्टोन डालूंगा स्टिक की पिस्टोन डालूंगा फिर यहाँ एक ब्लॉक से मैं cover कर दूँगा फिर जहां पर हमने डिक किया है वहां पर मैं redstone डाल दूँगा आप देख सकते हैं जैसे मैं डाल रहा हूं वैसे ही आपको भी same डालना चाहिए next उपर मैं block से अच्छी तरह से cover कर दूँगा जैसे starting में था वैसे ही cover कर दूँगा तो यहां पर हमारा बाहर का काम हो चुका है अब अंदर का काम शुरू करते हैं जहां पर मैं निस्टिक की पिस्तोन डाला है वहां पर ही मैं डिक कर लूँगा जैसे आप देख सकते हैं same मेरे ही तरह आपको डिक करना चाहिए मेरे थोड़ा बहुत decoration खराब हो रहा है पर कोई नहीं चलेगा और यहां पर मैं जल्दी से डिक कर लूँगा मैंने जितने blocks डिक की है न सेम उतने ही blocks आपको भी डिक करना चाहिए ठीक है ओके जहां पर हमने sticky piston डाला है उसे देख लिजेगा क्यूंकि उसके ही आगे अब हम डालने वाले हमारा redstone repeater ठीक है यहां पर मैं अपना redstone repeater डाल रहा हूँ next मैं redstone इसे connect कर दूँगा आप देख सकते हैं सेम मेरी तरह redstone को connect करिएगा ओ मैंने block तो नहीं भूल गया था यहां पर ठीक है आप तोड़ दिया मैंने अब next यहां पर मैं redstone repeater डाल दूँगा और redstone से इसे connect कर दूँगा सेम मैं जैसा redstone connect कर रहा हूँ वैसे यह आपको भी करना चाहिए फिर से यहां पर redstone repeater डाल दूँगा और side में redstone repeater भी डाल देंगे फिर next यहां पर हम डालेंगे sticky piston और उसके आगे एक block क्यूंकि हम यहां पर liver connect करने वाले हैं इसलिए यहां पर और एक block तोड़ दूँगा और redstone को sticky piston से connect करकर हमारे liver तक मैं यहां से लेकर जाऊँगा जैसे मैं redstone डाल रहा हूँ वैसे यह आ कुछ अंदर छुपा कर रखूंगा ठीक है तो यहां पर मैं आप देख सकते हैं बीच मैं अपना मैं river डाल रहा हूँ ताकि किसी को ना दिख सके सिर्फ मुझे ही पता होगी यह जग है ठीक है यहां पर मैंने अपना liver डाल चुका हूँ next मैं इसे अच्छे से डेक्रेट कर बाद में से पर आपको नहीं दिखाऊंगा मेरा सीक्रेट है वाला ही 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 मजाग बहुत उच्छे काई का इस थोड़ावच सीरियस हो जाते हैं और यहां पर पूरे ब्लॉक्स फुल्फिल कर लेते हैं यह से मैं यहां पर कर रहा हूँ ओकी गैस हमारा ब्लॉक्स घालना कर लेकर उपर लेकर जाकर मैं हमारा लाइक्स धाल دूँगा ठीक है और हमें यहाँ पर पांच स्लैब डालना चाहिए और उसके ओपर रेड स्टोन डालना चाहिए जैसे मैं डाल रहा हूँ और सिर्फ एक स्लैब का गैब दे कर और हमारा स्लैब डालना चाहिए मैंने यहाँ पर स्लैप और रेड स्टोन डाल दिया है अब नेक्स्ट यहाँ पर मैं रेड स्टोन रिपीटर डाल रहा हूंगा और यहाँ पर रेड स्टोन से इसे कनेक्ट कर दूँगा और हमें यहाँ पर हमारी रेड स्टोन लैंप डालना है इसलिए हम पर एक ब्लॉक तो पिखोड कर यहां पर gjलम्च चाहिए चाहिए नेक्सिम मैं हमारे चाहिता है के चाहिए चीकि Siis इसलिए गाइस मैं सुबा करकर इसे आपको दिखाऊंगा तो सुबा हो चुकिए गाइस यहाँ पर जब अब हम हमारे डॉर्वेल को टेस्ट करकर देखते हैं तो ओकी गाइस हमारे डॉर्वेल बहुत अच्छे से काम कर रहा है और इसकी सौन तो बहुत ही जादा लाउड है और guys हमारा doorbell अच्छी तरह से बन चुका है और बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है जो कि मैंने आपको दिखाया है और यह है मेरा सबसे बड़ा घर हाँ सबसे बड़ा घर ही है ठीक है guys मैं यहां पर आपको मेरा back yard दिखाने जा रहा हूँ मेरा backyard तो बहुत जादा सुन्दर है देहिए गाइस यह है मेरा backyard और यहाँ पर swimming pool भी है तो आप सोच रहे होंगे मेरे पास इतना बड़ा गर है तो O.P. items तो होंगे ही हाँ guys आप सही सोच रहे हों मेरे पास O.P. items है पर कोई नहीं guys अगर आप इस चैनल को बहुत जादा प्यार करेंगे तो मेरे चैस में खुदबा खुदी O.P. items आ जाएंगे इसलिए इस चैनल को बहुत जादा प्यार कीजेगा और सब्सक्राइब कीजेगा इस चैनल को और लाइक कीजेगा इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजेगा इस चैनल को बहुत जाएंगे